नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का जीवा स्टेटी पर तो आज हम जो लेक काए हो है राजिस्तान के दुरुग स्तापते से रिलेटेट टोप 20 क्यूसन जो बार-बार प्रिक्षाओं में पुछ जा रहे हैं ठीक है तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्यूसन है वो है कि बसंती नमक किल्ले का निर्मान किसने करवाया तो जो बसंती नमक किल्ला है उसका निर्मान किसने करवाया ठीक है बसंती गड़ भी कहते है और यह कहाँ पर स्थित है तो यह है सिरोई में स्थित है राणा कुम्भा ने निर्मान करवाया इसको बसंती गड़ भी कहते है और कई जगे इसका नाम बसंती भी मिलता है ठीक है अगला क्यूसन देखते है कि निमिन में से किस दुर्ग को युनेसको ने विरासत गोसित नहीं किया है ध्यान रखना है जो युनेसको है इसने 2010 में 6 दुर्गों को क्या है युनेसकों की जो अपनी विरासत सुची है उसमें सामिल किया गया है कितने दुर्गों को 6 दुर्गों को ठीक है महरानगड इसमें सामिल नहीं है, जेसलमेर भी सामिल है, आमेर भी सामिल है, गागरोन भी सामिल है, इसके लावा फिर है चितोडगड, ठीक है, एक है चितोडगड, चितोडगड दुर्ग भी क्या है, इसमें समेलित है, ठीक है, गागरोन हो गया, आमेर हो गया, और जेसलमे गागरोन, रंथमबोर, कुम्भलगड और चितोयगड़ दूर गया इन सभी को क्या है ? यूनेसको ने विरासत गोसित किया ठीक है ? महरानगड अभी परस्तावित है लेकिन कौन सा नहीं है इन में से ? तो महरानगड को अभी तक को विरासत सुची में सामिल नहीं किया गया है जेसलमेर, आमेर, गागरोन, रन्थमबोर, कुम्बलगड और चितोडगड दूर्ग को ठीक है अगला क्यूसन देखते है ठीक है तो जो महरानगड है इसको क्या है विरासत सुची में सामिल नहीं किया गया है जैसलमेर, आमेर, गागरोंड, रन्थमबोर, कुम्बलगड और चितोड़ दुर्ग ठीक है इन छे दुर्ग को युनेस को ने क्या है विश्वदरोड सुची में सामिल किया है ठीक है अगला क्यूसन देखते हैं किस कैले के लिए का गया था कि अन्य सब कीले नंगे हैं जब कि यह वक्तर बंद है तो जो यह सब्द हैं किस के लिए का गये थे तो option है A. आमेर का किला B. रन्थमबौर का किला C. चितोड़ दुर्ग D. कुमलगड का किला तो ये जो कतन है वो रन्थमबौर दुर्ग के लिए कहा गया था और किसने कहा था? तो ये कहा था अबुल फजल ने ठीक है? अबुल फजल ने कहा था कि अबुल फजल ने कहा था ठीक है? तो रन्थमबौर दुर्ग के लिए कहा गया ये सब अगला कि उसने देखते है जुन्णा महल कहां श्थित है? option A है उदेपूर B. विकानेर C. डुंगरपूर D. बिलवडा तो जुन्णा महल है वो option C डुंगरपूर में स्थित है ध्यान रखना ये जुन्णा महल है अगर पूछता जुन्णा गड कहां पर है तो जुन्णा गड कहां होता? विकानेर में होता लेकिन जुन्णा महल कहां पर है तो ये है डुंगरपूर में तो यह ऐसे क्यूशनों का आप जुरूर ध्यान रखें ठीक है एक क्यूशन है मैं आपसे पूशता हूँ कि बादल गड का है बादल गड बादल गड तो बादल गड है वो कहाँ पर है तो बादल गड है जुन्जनु में ठीक है? झूंजनू जिले में है बादल गड़ और जुनना महला हो है बंगरपुर में और जुनना गड़ हो है बिक्का नेर में अगला क्यूसन देखते हैं राज़तान का दूसरा सबसे पूराना किला कऊंसा है? A. बिक्का नेर का किला B. महरान का किला C. जेसल मेर का किला D. चितोडगड दुर्ग कौन सा किला राजस्तान का दूसरा सबसे पूराना दुर्ग है ठीक है तो बताओ इसका option होगा होगा option C. जेसल मेर का किला जेसल मेर का किला दूसरा सबसे पूराना किला है और सबसे पूराना किला है बटनेर का किला ठीक है बटनेर का किला जो कहाँ पर है अनुमान गट में वो सबसे पुराना किला और जेसल मेर का किला दूसरा सबसे पुराना किला है ठीक है जेसल मेर के किले का निर्मान किसने करवाया जेसल बाटी ने ठीक है जेसल बाटी ने निर्मान करवाया जेसल तो जो गागरणदूर के जालाबाड में कौन से स्रेम्हें आता है a पारिक b 1 c जल या d धानवन तो जो गागरणदूर के वह जल दुर की स्रेम्हें में आता है ठीक है यह काली सिंदोर आवगा नदी के किनारे परिस्थित है ठीक है यह जल दुर्ग का उधारन है पारिक क्या होता है पारिक होता है जिसके जाने का रास्ता क्या हो या खटीन हो ठीक है वन कौन सा होता है जो चार ओर से क्या हो वन से गिरावा हो और धानवन कौन सा होता है जो समतल भूमी पर हो जल दुर्ग जिसके चारो और क्या हो जलो ठीक है तो जो गागरोन का दुर्ग है वो क्या है जल दुर्ग का उदारन है ठीक है अगला क्यूशन है कि स्वर्ण गिरी किस किले को का जाता है तो स्वर्ण गिरी किसको का जाता है A. जेसल मेर दुर्ग को B. जेगड को C. तोड का किला D. जालोर का किला तो स्वर्ण गिरी होता है वो किसे का जाता है तो स्वर्ण गिरी या स्वर्ण गिरी ठीक है कई जगे स्वर्ण गिरी भी होता है स्वर्ण गिरी स्वर्ण या स्वर्ण गिरी किसे का जाता है जालोर का किला और जैसले मेर के किले को का जाता है सोनार गड़ ठीक है या सोनार का किला सोनार किला ठीक तो स्वर्ण गिरी या स्वर्ण गिरी किसे का जाता है जालोर के किले को कहा जाता है अगला किसन कोसवर्दन किले का परचलित नाम क्या है A. बढ़नेर का किला B. सहाबाद का किला C. सेरगड का किला D. कुम्बलगड का किला तो कोसवर्दन किला किसे कहते हैं तो सेरगड का किला कोसवर्दन किला कहलाता है और सेरगड का है पुरे राजस्तान में तीन दूर्ग ऐसे हैं जिनका नाम क्या सेरगड का किला है उसमें से जो कोस वर्दन दूर्ग है ये है बारा में ठीक है और इसका निर्मान करवाया था माल देव चोहान ने द्यानक ना ये माल देव चोहान है, मारवाड वाले राव माल देव नहीं है ठीक है, और ये परवन नदी के किनारे पर स्थित है परवन नदी के किनारे पर स्थित है, माल देव चोहान ने निर्मान करवाया और ये बारा में स्थित है जो बाकी दो सेरगट के किले हैं वो कहाँ पर इस्तित है तो बाकी दो जो सेरगट के किले हैं वो एक तो है चितोड में ठीक है चितोडगड में स्तित है और एक है वो है धोलपूर में ठीक है धोलपूर में और जो यह कोसवर्दन है यह कहाँ पर है सेरगट का दुर्ग यह ह बारा में और किस्त परवन नदी के किना रिष्थित है अगला क्योंसन देखते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक सेरे और सब्सक्राइब जरूर करें कुंबलगट की दिवार की लंबाई कितनी है ए बीस किलो मिटर बीस चताइस किलो मिटर सी चतीस किलो मिटर या दी दस किलो मिटर जो तो कुंबलगट की दिवार है जो चतीस किलो मिटर कितनी है लंबी है और चोड़ाई पुछे तो सात मिटर चोड़ी है ठीक है चतीस किलो मिटर लंबी और सात मिटर चोड़ी और कुंबलगट दुर्ग का निर्मान किसने करवाय था र करना कुंबाने और इसका कुंबलगट दूरग में ही कटारगट दूरग इस्तित बाद्ल मेल इस्तित इट बाद्ल मेल के अंदर क्या है फिर जुन्ना कचरी और जितने भी है उसमें कहा है जन्म हुआ था ठीक है तो कंबलगड के दिवार उसकी लंबाई है 36 km चोड़ई है स अगला क्यूसरे मीट्समें देखते हैं। मैयूट्वजगड किसे का गया है। यह किसे का जाता है। A. गागरोन B. सोनारगड C. रणथंबौर D. महरानगड़ तो गागरोन sorry जो मैयूट्वजगड है, हो किसे का जाता है। तो मयूर्द्वजगड महरान गड़ को का जाता है, इसके अलावा इसको क्या क्या का जाता है, काग गड़ भी का जाता है, काग गड़ क्योंकि इसके अकर्ति कोवे के जैसी है, और इसको का जाता है विहंग गड़, ठीक है विहंग गड़ भी का जाता है इसे, जोदा ने निर्मान करवाया और यह पंचेटिया पाड़ी पर या फिर झो वर्त unity तुक की फाड़ीय उस प्रिस्टित ए इसको कगड़ भी कहते हैं वियंगड़ भी क्यते हैं गड़ चिन्तामनी भी कैते हैं मुझगड़ बेस्धग भी कथे प्रवेस द्वारे जो मुख्य प्रवेस द्वारे उसको नो लखा दुर्वाजा कहते हैं रन्थान चोहान ने रन्थान चोहान ने करवाया ठीक है अगला कुछन देखते हैं हर चीज आपको एक्स्प्लेइन करके बताई जाएगी आप चैनल को लाइक सेरें सब्सक्राइब जरूर करें फिर जुन्नागट दुर्ग बिक्का नेर का निर्मान किसने का निर्माता कौन है ठीक है जुन्नागट दुर्ग जो बिक्का नेर का उसका निर्माता कौन है और जो राव बिक्का इन्होंने एक बिक्का की टोकरी नाम से ठीक है बिक्का की टोकरी नाम से लग नागवर दूर का निर्मान किसने करवाया महाराजा राई सिंग ने करवाया अगला किसने देखते हैं नागवर दूर का निर्मान किसने करवाया A. मैं सिंग राठोड, B. कैमास राठोड, C. जेमल मेडतिया, D. कलाजी राठोड तो जो नागोर दूर गय उसका निर्मान कैमास राठोड ने करवाया कैमास राठोड जो पर्थुराज चोहान तर्तिय था उसका क्या है? पर्दानमंत्री था पीम ता कौन कैमास राठोड पर्थिवराज चोहान तर्थिये के अजमेरों के जो चोहानमंस के राजा थे पर्थिवराज चोहान तर्थिये उसके पर्दानमंत्री थे कौन कैमास राठोड ठीक है और उन्होंने किसका निर्मान करवाया नागोर देखते हैं इगल की पाड़ी पर कौन सा दुर्ग स्थित है तो जो इगल की पाड़ी पर कौन सा दुर्ग स्थित है ए जेगड बी नहारगड सी महरानगड दी आमेर तो कौन सा दुर्ग है जो इगल की पाड़ी पर स्थित है तो जेगड सही होगा ये इगल की पाड़ी पर पश्तित है नहारगड कौन सी पाड़ी पर श्तित है अंबे पाड़ी पर ठीक है नहारगड अंबे पाड़ी पर है महरांगड अभी बताए था पंचेट्य पाड़ी पर ठीक है पंचेट्य जिसे वर्तमान में चिडिया टुक की पाड़ी कहते हैं ठीक है तो अंबे पाड़ पर कौन्चा है नहरगड और इगल की पाड़ी पर कौन्चा है जेगडदूर्ग है अगला क्योष में देखते हैं बढ़नेर दुर्ग अनमानगड में मुस्लिम मैलाओं के जोर के परिमान मिलते हैं और यह जो तैमूर तैलंग की जो आत्म कता है तुजु के तैमूरी उसमें ये उले किया गया ठीक है तैमूर तैलंग की जो आत्म कता है तुजुरे तैमू की उसमें क्या किया गया मुसली महिलाओं के जहोर के प्रैमान मिलते हैं बढ़नेर दुर्ग में ठीक है, अगला की उस सेन देखते हैं किस दुर्ग को कुमटा दुर्ग कहते है ठीक है, कुमटा दुर्ग किसे काजाता तो जो शिवाना दुर्ग में आकर क्या करते थे सरं लेते थे तो जो शिवाना दुर्ग उसको क्या का जाता है कुम्टा दुर्ग का जाता है अगला क्यों संद राजिस्तान का तिलिस्म दुर्ग किसे का जाता है या फिर तिलिस्मिया दुर्ग किसे का जाता है A. कोटा का दुर्ग B. बानगड का दुर्ग C. तारागड दुर्ग B. किसनगड दुर्ग तो जो इसका अंसर होगा होगा सी तारागट दुर्ग बुंदी ठीक है दियां रखना बानगट को तिलस्मिय दुर्ग नहीं का जाता है इसको बूतिया दुर्ग का जाता है ठीक है बूतिया गड़ या बूतिया दुर्ग लेकिन जो तिलस्मिय दुर्ग है वो का जाता है त तो तारगट दुर्ग बुंदी अगला कि उसने राजिस्तान के किस दुर्ग के बाहर दोरा पर कोटा है A. रन्थमबोर दुर्ग B. महरान गट दुर्ग C. लोहागट दुर्ग या D. जुन्ना गट दुर्ग तो किस दुर्ग के बार क्या है दोरा परकोटा है तो option C जुन्नागड इसका right answer होगा जुन्नागड इसका right answer होगा लोगड कहाँ पर है बर्दपूर में और इसका निर्मान किसने करवाया तो निर्मान करवाया खेमकरन जाटने ठीक है खेमकरन जाटने इसका निर्मान करवा उपली किस ने किशा रुप है तो किसे ही निर्माण कर दोर सुरजमल जार्ट नहीं. जो माहराजा सुरजमल होई थे उन्होंchnे क्या दोरा परकोटन्ता बनुवाया इके है आरवार, ठीक है. दो बार पर कोटा बनाये गया किसके लोहागट दुर्ग के ठीक है ये मिट्टी सनीर्मित राजस्तान में मातर दोई दुर्ग एक तो लोहागट है और एक बटनेर दुर्ग है सिर्फ दो दुर्ग ऐसे हैं जो मिट्टी सनिर्मित है बठनेर जो अनमानगट में है और लोहागट जो बहरतपूर में है अगला क्यूसन किस दुर्ग का नाम खेराबाद रखा गया खेराबाद दुर्ग किसे का गया थियास में तो A. सिवाना दुर्ग B. चितोडगर दुर्ग C. जालोर दुर्ग या D. आमेर दुर्ग तो इसका option A. राइट अंसर होगा सिवाना दुर्ग को क्या है खेराबाद का गया किस ने कहा तो ये अलाउदीन खिलजी ठीक है अलाउदीन अलाउदीन खिलजी ने इसको खेराबाद का ठीक है अलाउदीन खिलजी ने सात्यलदेव के समय 1308 में इसका नाम बदलगर क्या रख दिया था खेराबाद रख दिया था किसका सिवानागा और चितोड़ दुर्ग का नाम खिजराबाद रखा था अलाउदीन खिलजी ने रतन सिंग्य 301 में ठीक है नहीं 1303 में 11 जुलाई 1303 में क्या रखा था इसका नाम चितोड़ दुर्ग का खिजराबाद और जालोड दुर्ग का जलालाबाद रखा था अलाउदीन खिलजी ने और आमेर का नाम रखा था मौमीनाबाद किसने बादूर सा first ने ठीक है अगला क्यूशन देखिए राजिस्तान का पर्थम दुर्ग जिस पर कैए 5 रुपे का डाक टिकट जारी गए कौन सा दुर्ग था जिस पर 5 रुपे का डाक टिकट जारी गए ऐ आमेर दुर्ग भी जेसल मेर दुर्ग, सिचितोड दुर्ग या डी मेरान गड़ दुर्ग तो जो जेसल मेर दुर्ग के इस पर 2009 में 5 रुपे का डार टिकट जारी किया गया है ठीक, तो जेसल मेर इसका राइट अंसर होगा ठीक, आज के ये 20 क्यूशन पूरे होते हैं आप चैनल को लाइक, सेरे हैं और सब्सक्राइब जलूर करें जीवा स्टेडी को और आपको डेली एकितम एक्स्प्लेंज के साथ ऐसे ही क्यूशन हर सब्जेक्ट के जो पिछली साल परिक्सा में आद चुके हैं बताए जाएंगे धन्यवाद बन रहें जीवा स्टेडी के साथ